कर दो कैसे आप लोगों मित करता हूं आप सबच्चियों में और आधिम कहा जाने वाले यह तो अक्कों पता ही लगे होगा थम देल देख की तो चलिए शुरू करते हैं मिलते हैं आप फूर लोकीशन पर जैसे के आप लोग देख रहूंगे मैं आज चिता हूं दिल्ली के भूल भुलाईया में और मेरे पीछे दिल्ली का भूल भुलाईया चलिए आप को मैं अंदर से दिखा रहे हैं कि आप कि जैसे कि आपनों देख सकते मां अंदर यहां से बहुत ही जादा करें पहुत को चुछ करता हूं जायदा को पाइदल भी आसकते हैं और आप चाहे तो पांच-पांच दद्र शुरुपे में यहाँ लंग करके आ सकते हैं मैं आपको अंदर का पूरा निजार बहुत है हुआ है जैसे कि पूर देख रहे होंगे उसको नहीं अचिर नहीं और हम आपको बताना चाहता हूं इसको भूल हो यह जिए कि नहीं हुआ जाता है क्यों कि यहां पर एक कहाणिया क्थ यहां पर आई थी पूरी की पूरी बढर रगाय चीं पहले एक बंदा बढ़ात गया उसके पीश पूरी बढाइस दुन्डे की निजए दिती और इसमें सा कॉल भी वापस निया आया जाता है और में आको दिखाना चाहता हूं के दिरुकेंदर मजार भी है आए यह है आदम खान का मगवरा आप बीच में बनाएं चारों तरफ देख सकते हैं इसके जो आठ गेत है इसके टोटल गेट आठ है और बीच में एक मगवरा बनाए गया है और यह नहीं है यह नहीं जो रियल मकवर वो इसके नीचे यह आठीपीशल मकवर आदम खान जो थे वह अकवर के सोतेले भाई ते और ऐसा बताया जाता है कि अकवर नहीं अपने भाई आदम को मारने का आदेश दिया था क्योंकि इनों ने जो अकवर थे उनके फास बंदे को मार दिया था इस वे से इनको मारने खार गदित इनकी निया पुस्त सफड़र कफेशक आपर ने रिया के अचक्तूर। में आपको बताया यहां पर पुरी नीचे अगए बरादगाया ती holi сопar तो में अबहा आदम खान जो गुआ करते थे उनके मरने के 40 दिन वाद ही उनकी मा का भी निजन हो गया था इसनिया बताया है ऐसा भी जाता है कि जो यह मगवर आइसके नीचे ही एक मगवर है वैलकि दो मगवरे एक आदम खान का और दोनों का मगवरे इसके अंदर ही है चलिए मैं आपको और इसके वारे में आगे इस पीड़ा है ऐसा बताया जाता है कि 1830 में यहाँ पर एक अंग्रेज आया था इसका नाम था ब्लैक और अंग्रेज जो था ब्लैक उसने इसको ना अपने रहने के निए घर बना दिया था इसीनिया जो मगवर आया उस मगवरे को पूरा हटा द दया कि यहाँ जबहां अगरिया उसके बाद इसको एक वाट डागघर बनाए गया डागघर बनने के बाद कुछ सालों थाक इसको डागर बनाये ठाखा गया लेकिन उसके बाद ज Casey पना यहाँ लेकर व पर जो वनाइय गई थी ऐसी इसकी हिष्टिय बता आई गया और चल झाल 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 अगर आप लोग यहाँ पर आना चाहते हैं तो सबसे करीब पढ़ता है मेरोली सरीफ बश्टेंड जो है कि इसके सामने है उसके ठीक सामने है यह भूल भूली है इसके ठीक सामने है और मैं आपको बताना चाहता हूं इसके तीनों तरफ तो जंगली जंगलें आप यहाँ पर आ सकते हैं और अपने परिवार के साथ भी यहाँ पर आ सकते हैं तो जैसा कि मैंने आपको इस ब्लोग में आप बताया अगर आपको मेरे ब्लोग पसंद आयो तो एक बार लाइक जरू करते कमेंट करते और सब्सक्राइब जरूर करते हैं तो चलिए आपको मैं अगले व्लोग में मिलता हूं हमारा व्लोग देखने के धन्यवाद